तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपसे diploma in fine arts course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि आखिर Diploma in Fine Arts का कोर्स आखिर क्या होता है, इसमें किस प्रकार के सब्जेक्ट्स होते हैं, आखिर यह कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है, इस कोर्स का Eligibility क्राइटेरिया क्या है और अंत में दोस्तों मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप इस कोर्स को आप पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो यह सारी बातों को मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch चैनल। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं Diploma in Fine Arts course के बारे में। और दोस्तों अगर आपने 10th या 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि 10th या 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि आखिर Diploma in Fine Arts का कोर्स आखिर होता क्या है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि Fine Arts के अंदर Students को पेंटिंग, आर्किटेक्चर, मिनिएचर एक्सेट्रा के बारे में आपको स्टडी करवाया जाता है। तो यह एक ऐसा कोर्स है जिसे कई सारे Students करते हैं और आज के टाइम में यह कोर्स Students के लिए काफ़ी मन पसंदीदा कोर्स भी है। अभी आपसे मैं कोर्स ड्यूरेशन के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी यह कोर्स आखिर कितने वर्ष का कोर्स होता है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह कोर्स एक वर्ष का कोर्स होता है। अभी आपसे मैं Eligibility के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी इस कोर्स की आखिर क्या Eligibility है। तो इस कोर्स को करने के लिए दोस्तों आपको जो 10th की क्लास है वो आपको पास करनी पड़ेगी, चाहे तो आप 12th की क्लास को पास करने के बाद भी आप इस कोर्स को आप कर सकते हो। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप ग्राफिक डिज़ाइनर बन सकते हो, आप एनिमेटर बन सकते हो। तो जैसा अब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है।
अभी आपसे मैं।
मैं सब्जेक्ट्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार के सब्जेक्ट्स आप स्टडी करते हो। तो दोस्तों इस कोर्स में आप history of Indian art, portrait painting, still life, practical based, clay modelling, practical work etcetera subjects आप इस कोर्स के दौरान आप स्टडी करते हो। और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे Diploma in Fine Arts के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेस के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।